सालेकों वेल्कम बेक टू माई चैनल कैसे आप सब लोग मीद करती हो कि सब ठीक टाक होंगे लेकिन अगर आपको मेरी ये वीडियो देखने की ज़रूरत फील हुई है तो इसका मतलब है कि कहीं न कहीं कुछ गड़ बढ़ है लेकिन कोई बात नहीं आपने टेंशन नहीं ले मोस्ट कॉमन रिजन है वो है पिलाइटीड एव्यूम और एन अम्प्रियोनिक प्रेग्नेंसी ये मेडिकल की टर्म है लेकिन मैं इसे बहुत असान अर्फाज में आपको समझाने की कोशिश करूंगी आपने इस वीडियो को एंड तक देखना है क्योंकि एंड पे में आप तो इस चीज़ में आप डिटेंशन बिल्कुल नहीं रहनी है और पॉजिटिव रहना है वैसे तो मिस्कैरिज की बहुत से रिजन्स होती है लेकिन 50% जो मिस्कैरिज देखे गए हैं वो बिलाइटीड एव्यूम की वज़ा से होते हैं तो आखिर बिलाइटीड एव्यूम आ जाती है लेकिन बहुत से कैसिस होते हैं कि आठवे हपते तक दिल की धड़कन नहीं आती है लेकिन उसके बाद आ जाती है लेकिन जब आप इस टाइम में डॉक्टर के पास विजिट करते हैं और वो आपको कहते हैं कि सिर्फ एक खाली सैग पढ़ा हुआ है उसमें कोई कोई भी जान नहीं पर रही है कोई भी बचा रजर नहीं आ रहा है अब इस केस में जो है वो दो सिचुएशन बनती है पहली सिचुएशन तो यह होती है कि अक्सर लोग यह कंप्लेंड करते हैं कि मैं हमने पेगनेंसी टेस्ट किया यूरिन टेस्ट भी पॉसिटिव आया लेकिन हमारे जो है वो कुछ दिनों के बाद हमें हैवी ब्लीडिंग हुई या फिर हमें हैवी पिरियर्ज आ गए इस केस में उन्हों को पता ही नहीं होता है कि उनका अर्ली मिस्केरिज हो गया है और उन्हें यहीं लगता है कि हमारे नॉर्मली पिरियर्ज आ गए है या जब और ऐसा होता है कि डॉक्टर कहती है कि इसमें कोईभी बचा नज़र नहीं आ रहा है तो आर्मली वह आपको थोड़ा वेड करने लिए लिए कहती है मतलब कि वह आपको कहती है कि एक से दो हफ्ते के बाद आप दुबारा से वियजिट करो वो इसलिए कहा जाता है कि हो सकता है कि आपकी conception लेट हुई हो, आपकी ovulation लेट हुई हो, मतलब कि एंग लेट रिलीज हुआ हो, पिर आप अपने शोहर से उस ताइम पे मिले हो तो आपकी conception थोड़ी लेट हुई हो, असल में आपको लग रहा हो कि शाहिए 7 और 8 हफते हो गया उतना ही बड़ा होता है, उसकी measurement उतनी होती है, वो grow नहीं करता और उस time तक भी उसमें कोई बचा नज़र नहीं आता है, तो डॉक्टर इसको belighted evium का नाम दे दिती है, अब अक्सर ऐसा होता है कि इस cases में अपने आप ही bleeding start हो जाती है, आपको दर्द होती है, पेट के अग तक डॉक्टर ही उन्हें बताती है कि इसमें बच्चा नहीं आया है और यह blighted evium है, अब अगर कुछ लोग यह कह रहे होते हैं कि मैम हमें तो सारे symptoms आ रहे हैं, लेकि डॉक्टर कह रहे हैं कि बच्चा ही नहीं है, तो ऐसा कैसे हो सकता है, तो ऐसा हो सकता है, क्योंकि HCG हार्मोन भी increase हुआ है, यह वो हार्मोन होता है जो कि pregnancy के case में बढ़ता है, और इसी के विज़े से आपके pregnancy test भी positive आते हैं, और आपको सारे symptoms भी show होते हैं, तो यह कुछ हरसे तक आपके blood में रहता है, जिसके विज़े से आपका miss carriage होने के बाद भी test positive आ रहा होता है, और लोगों को यह बहुत दा attention रहती है कि ऐसा कैसे हो रहा है, तो वो possible है, क्योंकि HCG हार्मोन थोड़े टाइम तक आपकी body के अंदर stay करता है, और उसके बाद उसको time लगता है सारे के सारा excrete होने में, तो हम बात करते हैं कि इसके क्या causes हैं, इसके क्या reasons हैं जिसकी वज़े से bilated abium होता है, मैं आपको एक बिल्कुल सही बात बताओं तो इसके बहुत से causes हैं, लेकिन बहुत से causes ऐसे भी हैं जो कि unknown है, मतब कि हम नहीं पता है, साइसे से नहीं जो है वो चेक कर पाई है कि ऐसा क्यूं होता है, लेकिन जो mostly cases में देखा गया है, 50-80% तक miscarriages जों है, bilated ab abium के, वो chromosomal abnormality के वज़ा से होते हैं, मतब कि आपका egg अची quality का नहीं था, या फिर आपका शोहर का जो sperm है, वो अची quality का नहीं था, तो उसकी वज़ा से बच्चे के अंदर chromosomal या genetic मसला आया है, तो इसलिए वो फर्दर क्रोन नहीं कर पाया, तो अगर आप चेक करना चा करता है, या फिर निकलता है, तो आप उसका टेस्ट करवा सकते हैं, लैम में, तो उसे आपको यह चीज़ हो जाती है, कि इसमें क्या problem था, लेकिन मैं आपको यह ही सेज़ेस्ट करूंगी, कि कोई बात नहीं है, अगर बलाइटिद अवियों के वज़ा से पैंगनेंसी नह है, तो आप जितनी मजी मेडिकेशन ले लें, जितनी मजी इंजेक्शन लगवा लें, उसके अंदर बचा नहीं आएगा, किसी भी मेडिकेशन से उसके अंदर बचा नहीं आ सकता है, मतलब आपको यह चीज़ अक्सेप्ट कर लेनी चाहिए, तो अगर एक दफ़ा आपका जो है, वो आपको पता चल गया कि यह बिलाइट अभी हों है, तो अब नेक्स्ट क्या होता है, अब इसमें तीन तरह की प्रोसीजर्स होते हैं, फर्स्ट होता है, मतलब कि अपने आप ही आपको दर्दे स्टार्ट हो गई, और सारे का सारा मटेरियल जो बचा नहीं के निकल जाता है, लेकिन बहुत से केसिस में वो मटेरियल बाहिल नहीं निकल पाता है, आप सारी के सारी डोस ले ले लेते हैं, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ मटेरियल अंदर रह जाता है, तो इस केस में क्या करना चाहिए, आपको डीनसी की तरफ जाना चाहिए, लेकिन म हो सकती है या नहीं हो सकती है अगर आपका first miscarriage हो गया है तो definitely आपकी दुबारा pregnancy हो सकती है और आप दुबारा conceive भी कर सकते हैं less than 1% chances होते हैं कि आपको दुबारा से belighted abuse हो लेकिन normally जो है वो आप दुबारा से pregnancy के लिए try कर सकते हैं और हमें कब दुबारा अपने शोहर से मिलना चाहिए तो जब तक आपको bleeding होगी तब तक तो आप अपने शोहर से नहीं मिल सकते हो लेकिन जब bleeding रूख जाती है तो आपको चाहिए कि one week या two weeks इसका थोड़ा gap दे दे और उसके बाद आप अपने शोहर से मिल सकते हो आप normal life में आ सकते हो लेकिन आपको pregnancy जो है वो तकरीबन तीन महीने से लेके 6 महीने तक नहीं करनी है दुबारा conceive नहीं करना है क्योंकि बचादानी जो है उसका size पहले से बढ़ा होता है तो उसको अपने size में आने के लिए थोड़ा time लगता है आपकी body को, hormones को urgent होने में थोड़ा time लगता है तो इसलिए 3-6 महीने तक आपने दुबारा conceive नहीं करना है उसके बाद आप ट्राइ करें इस तो रहना आप अपनी body के लिए अची vitamins ले सकते हैं, supplements ले सकते हैं आपके इस वीडियो में आपके साथ questions को clear किया होगा लेकिन अगर आपके फिर भी कोई question है तो आप मुझे comment section में कर सकते हैं इने चैनल को subscribe करना मत भूले, Instagram पी follow करना मत भूले, अपना बहुत साथा ख्याल रखें, Allah Hafiz